हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, मेरे पास ये 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है। आज दोस्तों मैं आपको इसका एक यूज बताने वाला हूं। स्टेपलाइजर का जो ट्रांसफार्मर होता है, जो स्टेपलाइजर होता है, आप इसका यूज वोल्टेज को बढ़ाने के लिए और घटाने के लिए करते हैं। आज दोस्तों मैं आपको इस 12 वोल्ट के ट्रांसफार्मर का यूज करके आपको दोस्तों मैं 220 वोल्ट सप्लाई को बढ़ाकर भी बताऊंगा और उस वोल्टेज को कम करना भी बताऊंगा। आप इस 12 वोल्ट के ट्रांसफार्मर से स्टेबलाइजर का यूज कर सकते हैं। अभी सबसे पहले मैं आपको इसका जो आउटपुट सप्लाई है तो आपको चेक करके दिखाता हूं। दोस्तों आप मल्टीमीटर पर देखिएगा, आप देख सकते हैं कि इसका जो एसी आउटपुट है करीब 15-16 वोल्ट के लगभग मिल रहा है। अभी दोस्तों मैं आपको जो एसी सप्लाई है आपको दिखाता हूं। आप मल्टीमीटर पर देखिएगा, आप देख सकते हैं मल्टीमीटर पर अभी दो सौ अड़सठ वोल्ट के लगभग जो हमारा Ac Volt है, एसी सप्लाई है। अब दोस्तों अगर आप इस वोल्टेज को इस 12 वोल्ट ट्रांसफार्मर का यूज करके कम करना चाहते हैं या फिर बढ़ाना चाहते हैं तो आप किस प्रकार से बढ़ाएंगे, तो दोस्तों आपको मैं सिंपल सा तरीका बताऊंगा। इसका जो आउटपुट है आप देख सकते हैं कि यह जीरो बारह का ट्रांसफार्मर है। आप बारह जीरो बारह का जो ट्रांसफार्मर है आप उसका भी यूज कर सकते हैं। तो हम दोस्तों क्या करेंगे कि इसका जो एसी वाला एक वायर होगा हम एक तरफ इसे दोस्तों जोड़ देंगे। आपको इस प्रकार से इसे जोड़ देना है। अब दोस्तों मैं आपको इसका जो वोल्टेज है चेक करके दिखाता हूँ। आप देखिएगा मल्टीमीटर पर 270 वोल्ट के लगभग, मतलब कि दो सौ अड़सठ वोल्ट के लगभग हमारा जो एसी इनपुट सप्लाई है वह है। अब दोस्तों आप यहाँ देखिएगा, अभी आप देख सकते हैं दो सौ सत्तर बहत्तर के लगभग वोल्टेज है। अब दोस्तों आप देखिएगा कि आपको यहाँ वोल्टेज बढ़ के मिलेगा। आप देख सकते हैं 290 वोल्ट के लगभग हमें मिल रहा है। आप इस प्रकार से जो वोल्टेज को है तो आप दोस्तों बढ़ा सकते हैं। अब अगर आपको वोल्टेज को घटाना है तो आपको दोस्तों क्या करना है, अगर आपको वोल्टेज को घटाना है तो आप इस वायर को यहाँ से निकालकर आप दोस्तों यहाँ लगा दीजिए।
आपका जो ट्रांसफार्मर है 12 वोल्ट का, ये दोस्तों आपका स्टेबलाइजर का काम करेगा। अब मैं आपको इसका जो वोल्टेज है आपको चेक करके दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको इसका एसी वाला वोल्टेज दिखाता हूँ, इनपुट वाला। आप देख सकते हैं दो सौ तिहत्तर वोल्ट। अब दोस्तों हम यहाँ चेक करेंगे, आप देखिएगा कि आपको वोल्टेज घट के मिलेगा। आप देख सकते हैं 255 वोल्ट के लगभग मिल रहा है। आप दोस्तों इस प्रकार से इसका जो यूज है कर सकते हैं। आपको मैं बल्ब का जो लोड है तो दोस्तों आपको मैं बल्ब को भी चेक करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ आपको वोल्टेज घट के मिलेगा, यहाँ दोस्तों आपको वोल्टेज आपका जो इनपुट सप्लाई वह मिलेगा। अगर दोस्तों हम वायर को यहाँ से इसे बदल देते हैं तो हमारा जो वोल्टेज है वह हमें बढ़ा हुआ मिलेगा। इस प्रकार से। आपको दोस्तों मैं दोबारा से इसका जो वोल्टेज है चेक करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं इनपुट वोल्टेज दो सौ बहत्तर वोल्ट। इसके बाद दोस्तों आप देखिएगा आपको वोल्टेज बढ़ के मिलेगा 290 वोल्ट के लगभग। आप इस प्रकार से इस 12 वोल्ट के ट्रांसफार्मर का यूज करके आप दोस्तों इसे स्टेबलाइजर का यूज कर सकते हैं। अगर आपको यह जानकारी अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक जरूर करें। इस चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।